हेलो एब्रीबन तो गाइज स्वागत हैं आपका प्रिया की इंडियन रसोई में तो भाई रक्षा बंदन आने वाला है कुछ सोचा है आपने की मीठे में क्या बनाना है तो सोचने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आपको इस खीर की रेसीपी को आप ट्राइ कर सकते हैं य अच्छे से दो तिन बार वाश करने के बाद ना इसको बिखो के छोड़ देंगे 10-15 मिनट के लिए दूद बॉइल कर लेंगे हमने फुल क्रीम दूद लिया एक लीटर अब इसको पहले बॉइल कर लेंगे दूद को अच्छे से अब जो हमने चावाल लिए थे ना चावा यह इसको डिव से दुद में डालेंगे इसको दूद रैए हो रहना है वाच वर्या जाता है वो तो दूदत से लगे लगे ना और घंसकी फ्लेम ना औब इसको बनागे तो यह बहुत ही तेस्टी बनती है क्योंकि दूद दीर-दीर बॉइल होगा तो उसका फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आएगा तो चावल में इसमें डाल दी है और इसको चलाते रहेंगे थोड़ी देर ऐसे ही तो दूद को आपको चलाते रहना है वरना इसमें लम्स ब आपके ड्राइफूट्स जल जाएंगे इसमें तो ड्राइफूट्स में मैंने लिए बदाम और सिर्फ काजू इसमें इसरी फ्राइब कर रहे हुए मैं अभी मेरे पास पिस्ता नहीं थे तो इनको मीडियम फ्लेम पे हम थोड़ा सा गोल्डन कलर कर लेंगे इनका आप गय प्रूट्स पर अच्छा सा कलर आ गया है तो अब इन सभी को निकाल लेंगे हमको किश्मिश कभी फ्राइब करते हैं वरना वह जल जाएगी तो अभी हमने यह मखाने ले लिए मखाने को भी हलका सा फ्राइब कर लेंगे देश्ची में इससे इसको फ्लेवर ना बहुत ही दो मिन्यट में प्राइब करना वरना यह भी जल जाएंगे आप केस्की फ्लेम लो रखें दम फ्राइब किसी चीज में किश्मिश है किश्मिश को फ्राइब करेंगे अब यह मैंने चार्ष नी बनाने के लिए ना ची नी ले लिए बैक टोरी चीनी आप कम जादा कर सकते ह चीनी को हम इसमेजय फान यह से छलाए यह कोके हमको चलाना है थोड़ी देर में मेल्ट और शुरू वो जाएगी तो ना भी है जियरा रहें ने पर इसको चलाते रहना है तो कंटीनिया पलटाबी हो जाएगी और इसका कलर भी मैल्ट होघा तो देख सकते हूं यह कि अच्छे से मैल्ट रही है तीन से अ चार पूरी तरह से मैल्ट है कि ज़्यादा टाइम निलेगा इसको कलर भी चेंज बहुत हो चुकी है हुआ इसका कलर्ट भी चेंज हो गया चाहिए है इने चैया हो गई एक तयाश अपस्षाण बैँ ग्लाइब बाणर यदी turi तोब सब्षक् estaba beslut लोगी आप फ्लाइप लेटे डाले अधे तो भी तोड़ी दाला धाल के खोड़ा expensive all मैं इसका पानी डाल दियाए इस में इसके टेस्ट बहुत ही अलग हो जाएगा इस रेसिबी कॉप् Dus जरूर करें तो हमने दूद रखाता ना लो फ्लेम पर पॉल होने के लिए अच्छी से बॉल हो गया है मेरा इसमें जो चावल थे न वह बहुत अब आपको चेक करने तो आप अपने हाद से चीनी आड करनी है इसी में घाल देंगे और इसको लो फ्लैम पे ठुड़ा चला देंगे आप जब इसका तेस्ट ना एकडम रबडी की जैसा आता है यह फीपर करो ना इसको तो हर बार इसको बनाना पसंद करोगे यह तो डेफिनेटली मुझे पता है तो इसको ट्राय जरूर करें आप यह बिल्कुल रबडी की जासा लगता है थोड़ी देर में इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा तो मैंने इसमें आप मखाने एड़ कर दी हैं मखानों को आप इसमें चा अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें थैंक्यू फोर वाचिंग